Hello guys, welcome to current update. तो हम Geotechnical engineering की सीरीज़ को आगे बढ़ा रहे हैं और उसमें हम देखेंगे अनादर मेथड जिससे कि हमें वाटर कंटेंट मिल जाता है। वो क्या है? Calcium carbonate method. देखिए, उससे पहले अभी तक आपने करंट Update को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है, उसको जरूर प्रेस कर दीजिए और उसके साइड में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि जो ले-, लेटेस्ट वीडियो आते हैं करंट Update के द्वारा वो आपको सबसे पहले मिल सके। देखिए, Calcium Carbide method, इसको रैपिड मॉइस्चर मेथड भी कहा जाता है। क्या? रैपिड मॉइस्चर मेथड मेथड। देखिए ये क्या है, इसके कुछ, अ, जल्दी जल्दी अपन पॉइंट देख लेते हैं कि ये सबसे क्या है, क्विक मेथड है, ठीक है। उसके बाद में इसको सिर्फ पाँच से सात मिनट लगता है। उसके बाद में तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये क्विक तो है लेकिन इसका जो एक्यूरेसी लेवल है वो काफ़ी क्या है, लो है, ये एक्यूरेट रिजल्ट नहीं देती है। हमने क्विक वाली मेथड ओवन ड्राई भी, भी देखी जिसमें क्या है वो एक्यूरेट भी थी और क्विक भी थी, मतलब इतनी क्विक नहीं थी, उसको ट्वेंटी फोर आवर अपने को ओवन ड्राई में रखना पड़ता था। लेकिन ये जो मेथड है Calcium Carbide method है, क्विक है लेकिन इसका रिजल्ट एक्यूरेट नहीं है। अब इसमें क्या किया जाता है, इसमें एक सॉइल सैंपल लिया जाता है जिसका वेट चार से छः ग्राम रहता है और उसको कहाँ पे रखा जाता है, मॉइस्चर टेस्टिंग इक्विपमेंट में रखा जाता है। उसके बाद में क्या है कि इस इक्विपमेंट में क्या होता है, देखिए ये जो है आपको यहाँ पे ग्लास दिख रही है, ये क्या है, सॉइल कंटेंट है। इसमें चार से छः ग्राम अपन क्या करते हैं, जो मॉइस्चर कंटेंट वाला जो सैंपल है उसको रखते हैं। उसके बाद में यहाँ पे एक सिलेंडर दिया है, ठीक है, ये क्या है, क्लोज चैम्बर है। उसके ऊपर क्या दिया है, एक डायल गेज दिया है जो कि क्या करता है कि वाटर कंटेंट से जो भी प्रेशर आएगा वो क्या करता है, मेजर करता है। उसके बाद में इसमें क्या किया जाता है कि सी ए सी ए टू मतलब Calcium Carbide पाउडर डाला जाता है इस च-, इस सैंपल के अंदर जिसमें कि मॉइस्चर प्रेजेंट है। उसके बाद में क्या होता है कि ये जो Calcium Carbide वाटर है ये क्या करता है, रिएक्शन करता है जो मॉइस्ट वाटर है उसके साथ, और उससे क्या होता है, फॉर्म एक एक्सेलेरेटिंग गैस फॉर्म होता है। कौन सा, एक्सटाइलिंग गैस। तो ये जो एक्सेलेरेटिंग गैस फॉर्म होता है वो क्या करता है, प्रेशर एग्जर्ट करता है किसके ऊपर, इस डायल गेज के ऊपर, और इसकी वजह से क्या होता है, इसमें आपको रीडिंग मिल जाती है। तो इसको आप, इससे क्या मिलता है आपको, वाटर कितना प्रेजेंट है इसमें वो मिल जाता है। इसका कुछ फॉर्मूला है वो अपन देख लेते हैं। The water content record is as expressed, expressed as a percentage of moist weight of the soil, whereas actual water content is expressed as the fraction of dry weight of soil. तो एक फॉर्मूला है W is equals to W R upon one plus W R multiply by hundred. तो डब्ल्यू आर क्या है, मॉइस्चर कंटेंट जो कि रिकॉर्डेड है, उसको क्या है, express as a fraction of moist weight. W क्या है, एक्चुअल वेट कंटेंट है। इससे क्या मिल जाता है अपने को, वेट मिल जाता है, वाटर कंटेंट मिल जाता है। तो यही रही सबसे आसान Calcium Carbide method. तो होपफुली आपको समझ में आई होगी। तो that's it for today, have a good day, bye bye.